Students, welcome to my YouTube channel CHEMISTRY BUZZz. Myself Ashish Bhaskar, senior chemistry faculty of Charter Group of Institution. बच्चों आज हम लोग नेक्स्ट लेक्चर कंटिन्यू करने वाले हैं कार्बन फैमिली को लेके। <clears throat> बेटा आज हम डिस्कस करेंगे carbonic acid, next is carbonates and bicarbonates. ठीक है, इसके ऊपर आज हम लोग स्टार्ट करेंगे, डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले देखो बच्चों, जो हम बात कर रहे हैं कि कार्बन, तो ये जो बच्चों सी ओ टू होता है कार्बन डाइऑक्साइड, इसको मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। कार्बन आपका नॉन मेटल्स है, तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है नए नॉन मेटल्स का जो ऑक्साइड होता है, तो बच्चों वो कैसा होता है, एसिडिक इन नेचर। कैसा होगा, एसिडिक नेचर को रिप्रेजेंट करेगा, करेक्ट, ओके। अब ऐसा क्यों? क्योंकि अगर आप सी ओ टू को वाटर मॉलिक्यूल्स में, अगर आप, जैसे हम किसी भी कंपाउंड की या किसी भी एलिमेंट की जनरली अगर हमें एसिडिक, बेसिक, अगर एम्फोटेरिक बिहेवियर को चेक करना होता है तो हम लोग generally universal solvent water molecules इसको लेके आते हैं। ठीक है, तो जब आप इसको इसमें डिजोल्व करोगे तो बच्चों यहाँ से मिल जाता है H two C O three. ठीक है, तो H two C O three जो आपको मिल रहा है, it is actually a carbonic acid. इसका नाम क्या है आपका, कार्बोनिक एसिड। ठीक है, और आपको पता है कि एसिड वर्ड में बेस यहाँ पे कार्बोनिक बेस क्यों नहीं लिखा हूँ, क्योंकि एसिड का मतलब बच्चों यहाँ से कहीं ना कहीं आपकी जो अरे, जिसको हम एसिड की थ्योरी की बात करते हैं, अरेनियस एसिड हो गया, अरेनियस थ्योरी हो गई आपकी, है ना, ब्रॉन्स्टेड थ्योरी आपकी हो चुकी है। ठीक है, तो लेविस थ्योरी है। तो ये जो थ्योरीज हैं उन थ्योरीज को कहीं सेटिस्फाइड करता हुआ दिखना चाहिए। तो जब H two C O three की हम लोग बात करते हैं तो बच्चों यहाँ से एच प्लस आयन आपका रिलीज करता है, मतलब प्रोटॉन्स आपका रिलीज करता है। ठीक है, जब प्रोटॉन्स रिलीज करेगा, मतलब जिसका हम आयोनाइजेशन की बात करेंगे, ठीक है, एक्वस मीडियम में, तो डेफिनेटली बेटा यहाँ पे जब एच प्लस आयन मिलेगा तो कहीं ना कहीं एसिडिक प्रॉपर्टी को होल्ड करेगा। ये प्रॉपर आपका पॉइंट दिख रहा है। अगर हम ब्रॉन्स्टेड की बात करते हैं तो प्रोटॉन्स, प्रोटॉन्स के बारे में स्टडी करते हैं। ठीक है, प्रोटॉन्स का जो डोनर होगा उसको हम लोग ब्रॉन्स्टेड एसिड बोलते हैं, जो प्रोटॉन का एक्सेप्टर होगा उसको हम लोग ब्रॉन्स्टेड बेस बोलते हैं, और जो लोन पेयर एक्सेप्टर होता है उसको हम लोग लेविस एसिड बोलते हैं, जो लोन पेयर्स का डोनर होता है निगेटिव चार्ज का उसको हम लोग लेविस बेस बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, ये क्लियर। तो कार्बोनिक एसिड की जब बात करते हैं तो actually it is a weak acid. कैसा होता है बच्चों ये, this is actually weak acid. क्यों? क्योंकि बच्चों जब हम इसके डिसोसिएशन की बात करते हैं तो यहाँ से आपको सबसे पहले बच्चों एक एच प्लस साइन मिलेगा। फिर बच्चों यहाँ से आप देखो तो आपको ये फाइनल, जैसे अगर मैं यहाँ पे रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूँ बेटा, देखो ये आपका कार्बन हो गया बेटा, बैलेंसी कितनी होती है, one two three and four. How many hydrogen, two hydrogen, तो दो ओ एच आपको देखने को मिलेंगे। हम इस तरीके से इसको बना सकते हैं, one O H and two O H. अभी इसके पास बच्चों क्या दिख रहा है, एक ऑप्शन आपको दिख रहा है। तो बच्चों यहाँ पे क्या होगा, ये आपका डबल बॉन्ड ओ आपका यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। समझ में आ पा रहा है? अच्छा, जब बेटा इसका हाइड्रोलिसिस होगा, जैसे वहाँ पे मैंने ऊपर ट्राई किया है एक्वस मीडियम लिख के, तो ये जो बेटा आपका हाइड्रोजन है, यहाँ से ये हाइड्रोजन है, तो ये बच्चों क्या होगा, यहाँ से मूव कर जाएगा। अब क्वेश्चन देखना ध्यान से क्या होने वाला है। यहाँ देखो बच्चों इसके पास क्या है, लॉन पेयर है, और ये वाटर मॉलिक्यूल्स में बेटा पूरी तरीके से आपकी जो स्टेबिलिटी है ऑक्टेट रूल है पूरी तरीके से सेटिस्फाइड है। तो क्या बेटा इसको थोड़ी देर के लिए हम लोग बेस मान सकते हैं? वैसे बच्चों लिगेंड्स के तरीके से काम करता है कि नहीं करता है? तो बच्चों यहाँ से आपका ये देखो पॉइंट क्या होने वाला है कि यहाँ से ये जो आपका हाइड्रोजन है, ये first it is also acidic hydrogen because it is attached with electronegative atom oxygen, तो इसको बेटा आपका ये भी एसिडिक हाइड्रोजन, तो दोनों को दोनों बच्चों रिलीज होते हैं, लेकिन एक साथ रिलीज नहीं होते हैं। ये आप, ये आपको बात ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले ये एच प्लस बाहर जाएगा, आपको मिलेगा यहाँ से एनायन क्या मिलेगा भाई, एच प्लस यहाँ से अगर बाहर चला जाएगा तो भाई अपने इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करेगा ना इधर ऑक्सीजन पे, तो ऑक्सीजन पे माइनस आ जाएगा। तो क्या मिला, S C O three minus one, it is a bicarbonate anion. फिर बेटा देखो अब ये जो S C O three minus one इसके पास बच्चों अभी भी आपका अगर आप देख पा रहे होगे तो अभी भी इसके पास एक आपका हाइड्रोजन, ये वाला हाइड्रोजन अभी भी इसके पास प्रेजेंट होगा, it is also acidic hydrogen. तो फर्दर बच्चों यहाँ से अगर हम बोल सकते हैं bicarbonate actually form the acidic salt, ये अपनी एसिडिक प्रॉपर्टी को डिफाइन करेगा डेफिनेटली, क्योंकि अभी भी इसके पास एच प्लस आयन प्रेजेंट है। जब फिर से बच्चों इसका आपका हाइड्रोलिसिस होगा तो फिर से बच्चों क्या करेगा, ये वाला जो हाइड्रोजन है इसको फिर से रिलीज करेगा, तो मतलब टू एच प्लस आपको मिल जाएगा और फाइनली मिलेगा आपको C O three minus two. C O three minus two बच्चों इस तरीके से कार्बोनेट एनायन, और carbonate anion always form normal salt. अरे समझ में आया, ऑलवेज फॉर्म नॉर्मल सॉल्ट। ये आपको पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट बच्चों हम लोग यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं कि एसिडिक सॉल्ट। तो एसिडिक सॉल्ट बच्चों जैसे आप BICARBONATES हो गए हैं, जैसे हाइड्रोजन कार्बोनेट बोलो आप या BICARBONATES बोलो, तो वो बच्चों रिप्रेजेंट करते हैं एसिडिक सॉल्ट को। और जो आपके अगर मैं CARBONATES के बारे में बात कर रहा हूँ तो वो बच्चों रिप्रेजेंट करेगा आपके नॉर्मल सॉल्ट को। क्लियर है? तो अब हम बात करेंगे इसके ऊपर कुछ और इंपॉर्टेंट रिएक्शंस की तरफ। ठीक है, चलो तो इस तरीके से थोड़ा हम लोग यहाँ पे स्पेस कर लेते हैं और कंटिन्यू करते हैं। ध्यान दो बच्चों, आ, जैसे बेटा हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड गैस को अगर मैं पास कराता हूँ एल्कली से, ठीक है, बेस से पास कराता हूँ, ठीक है, solution of base like alkali लिया मैंने एन ए ओ एच, तो बताओ बच्चों आंसर क्या फॉर्म होगा बेटा? Aqueous will represent the water molecules, तो water molecules first react with carbon dioxide, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा H two C O three, actually this is acid, है ना, आपका ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है, वीक एसिड है डेफिनेटली, ये एसिड और ऊपर एन ए ओ एच कैसा आपका बेस, तो एसिड बेस रिएक्शन आपकी हो जाएगी। तो मतलब आपका एक्चुअली बीकर में यही चलता है, तो आपका न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन मतलब सॉल्ट बनने वाला है। तो सी ओ थ्री माइनस टू आपका यहाँ से कार्बोनेट और आपका सोडियम है आपके एन ए प्लस यहाँ से, मतलब आप बैलेंस करोगे चार्ज को तो टू का मल्टीप्लाई कर दो एन ए ओ एच में, तो क्या मिला आपको, यहाँ से आपको रिजल्टेंट मिल जाएगा बच्चों N A two C O three sodium carbonate, और प्लस आपको एसिड बेस रिएक्शन से बच्चों क्या मिलता है, सॉल्ट प्लस वाटर मॉलिक्यूल्स, वो आपको मिल गया। अच्छा, अब मैं क्या कर रहा हूँ, एक स्टेप में फिर से करना चाहूँगा, ये N A two C O three के साथ अगर मैं फिर से बच्चों सी ओ टू अगर मैं पास करा देता हूँ, कार्बन डाइऑक्साइड गैस अगर मैं पास कराता हूँ, तो फिर से क्या बनेगा, मतलब बेटा यहाँ पे देखो टोटल आपको बीकर में क्या मिलेगा, वाटर भी कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा। तो फिर से बच्चों क्या करेगा, ये जो C O two further react with किससे बच्चों, वाटर मॉलिक्यूल से। तो फिर से ये क्या बनाएगा, ये बना लेगा H two C O three. समझ में आया कि नहीं? अब बेटा यहाँ से आपको मिलेगा बाइकार्बोनेट, ठीक है, S C O three minus one that will react with N A two C O three, तो रिजल्टेंट बच्चों यहाँ से मिल जाएगा आपको N A H C O three. क्या आपको मेरी बात समझ में आई? अगर एक्सेस में अगर सी ओ टू होगा तो रिएक्शन बच्चों हमारी आपकी स्टॉप करेगी, एन ए एच बाइकार्बोनेट पर जाके आपकी स्टॉप कर जाएगी। समझ में आ गया? अच्छा, इसके बाद जरा एक रिएक्शन की तरफ हम लोग और बात करते हैं। जैसे बच्चों अगर मैंने यहाँ पे ले लिया है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, अब बताना आंसर क्या फॉर्म होगा, बताओ बच्चों। ये एक्वस होगा तो water first activate C O two, तो H two C O three मिल जाएगा, लिख लो आप H two C O three. और फिर बच्चों यहाँ से पता है सी ओ थ्री माइनस टू यहाँ से बेटा कैल्शियम प्लस टू यहाँ से, तो बनेगा सी ए सी ओ थ्री। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, कितना सिंपल तरीका है, है ना। प्लस आपका यहाँ पे water molecules acid base reaction water बनेगा। और फिर से अगर बच्चों सी ओ टू गैस यहाँ पे आ जाएगी तो आपको पता है सी ओ टू बेटा further react with water molecules और H two C O three फिर से फॉर्म करेगा और रिजल्टेंट बच्चों जाएगा रिएक्शन बाइकार्बोनेट पे, तो बनेगा C A H C O three twice. तो कैल्शियम बाइकार्बोनेट पर जाकर रिएक्शन आपकी स्टॉप हो जाएगी। ये समझ में आ गया पूरा प्रोसेस। इस अब के बाद इसके बाद चलते हैं बच्चों हम लोग कुछ और प्रोसेस की तरफ, कुछ और रिएक्शंस को लेके ध्यान देते हैं। इंपॉर्टेंट रिएक्शंस आपके ये भी हैं। अगर बच्चों मैं बात कर रहा हूँ बेसिक ऑक्साइड, ठीक है, आपकी मेटल्स के ऑक्साइड है और यहाँ पे अल्कली मेटल्स को लेके बात करी जाती है, ठीक है। तो अगर बेसिक ऑक्साइड के साथ अगर बच्चों यहाँ पे C O two carbon dioxide gas को अगर मैं पास कराऊंगा तो क्या फॉर्म करेगा बच्चों, यहाँ से आपको मिलेगा CARBONATES, ठीक है। मेटल के CARBONATES आपको आसानी से मिलेंगे, ये आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। सी ओ टू बच्चों ऑब्जॉर्व हो जाएगी और CARBONATES का फॉर्मेशन कर लेगा। जैसे कुछ एग्जांपल देख सकते हैं, लाइक, के टू ओ के साथ बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड गैस, तो रिजल्टेंट बच्चों क्या मिलेगा, K two C O three. Next अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो, अ, एन ए टू ओ, इसके साथ वैसे मैंने आपको एस ब्लॉक के अंदर सब कुछ डिस्कस किया है, प्रीवियस लेक्चर आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से मिल जाएगा N A two C O three, ठीक है। अभी इसके हम टेस्ट के बारे में बात भी करेंगे, CARBONATES और BICARBONATES के टेस्ट के बारे में भी हम लोग स्टडी करेंगे, ठीक है, वो किस तरीके से हम लोग टेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट बच्चों, अगर मैं बेटा यहाँ पे बात करता हूँ कि, अ, सी ओ टू को लेके कुछ और प्रोसेस, जैसे बेटा हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, अ, डबल डिकम्पोजिशन, ठीक है। तो डबल डिकम्पोजिशन प्रोसेस को भी थोड़ा सा हम समझेंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे लोग सोडियम CARBONATES का यूज करते हैं बेसिकली, जैसे बेटा सी ए सी एल टू, ठीक है, इसके साथ अगर मैं लेके आ रहा हूँ N A two C O three, तो देखो बच्चों क्या होगा, यहाँ पे आपका आयन एक्सचेंज हो जाएगा। यहाँ से बच्चों क्या मिलने वाला है, सी ए प्लस टू मिलने वाला है। हालांकि मैंने आपको इनऑर्गेनिक के अंदर बेसिक मैकेनिज्म डिस्कस किया था। यहाँ से आपको बेटा क्या मिलेगा, सोडियम प्लस, वो भी आपके टू सोडियम है तो प्लस टू चार्ज यहाँ से मिल जाएगा। बेटा यहाँ से मिलेगा two C L minus one और यहाँ से मिलेगा C O three minus two, ठीक है। तो ये कैल्शियम बच्चों जाएगा CARBONATES के साथ, इसके साथ जाएगा, तो यहाँ से आपका क्या बना लेगा बच्चों, ये बना लेगा सी ए सी ओ थ्री और प्लस आपको मिल जाएगा two moles of N A C L, ठीक है। नेक्स्ट देखो अगर रिएक्शन बेटा आप लोग कर पाओगे बिल्कुल, जैसे अगर मैं दे रहा हूँ आपको Barium chloride B A C L two in the presence of N A two C O three, तो यहाँ से बच्चों आपको मिलेगा B A C O three, ये आपका पॉजिटिव पार्ट, यहाँ से नेगेटिव पार्ट कार्बोनेट, और प्लस आपको मिलेगा two moles of N A C L. अब जब हम बात करते हैं यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट, जो इसका बेसिक लॉजिक है उसको समझो। जब मैं यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट को स्टडी कर रहा हूँ तो ध्यान बच्चों क्या देना होता है कि कौन सा मेटल किसको डिस्प्लेस, डिस्प्लेस कर पा रहा है, किसको सॉल्यूशन से। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर आप याद करो, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री चैप्टर के अंदर मैंने आपको पढ़ाया था इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के अंदर मैंने डिस्कशन आपका किया था कि कौन सा मेटल किसको ऑक्सीडाइज करेगा, कौन सा मेटल किसको रिड्यूस करेगा, और रिएक्शन कहाँ पे परफॉर्म हो सकती है फीजिबिलिटी, और कहाँ पे रिएक्शन आपकी फीजिबल नहीं हो पाती है, ठीक है। तो वो कॉन्सेप्ट आप लोग इसको एक बार देख लेना, वो आपको ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया है। तो कोई सी भी, तो मैंने आपको बेसिक एग्जाम्पल दिए हैं, लेकिन वहाँ से आप बिल्कुल कोई भी केमिकल रिएक्शन गिवन है तो वहाँ से फीजिबिलिटी आप डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। कहाँ से पॉसिबल हो सकती है, कहाँ से आपकी पॉसिबिलिटी नहीं हो पाती, मैंने आपको लॉजिक दे दिया है, बाकी आप वहाँ से उसको देख सकते हो, आपको ऑलरेडी लेक्चर में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट बच्चों हम लोग बात करने वाले हैं इसकी सॉल्युबिलिटी के ऊपर। तो नेक्स्ट पॉइंट is solubility, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, जब हम सॉल्युबिलिटी के बारे में स्टडी करते हैं तो कहीं ना कहीं हम लोग वाटर मॉलिक्यूल्स के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल्स की सॉल्युबिलिटी को लेकर बात करेंगे। और हम लोग बच्चों स्टडी कर रहे हैं कार्बोनेट और बाई CARBONATES के बारे में, तो आपको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ except, except alkali metals, except alkali metals carbonate, carbonates, ठीक है, all other, all other carbonates are insoluble, are insoluble in water, in water. बच्चों ध्यान रखना, ठीक है। आपको लिखा है मैंने एक्सेप्ट एल्कली मेटल्स कार्बोनेट, सिर्फ एल्कली मेटल से कार्बोनेट को छोड़ के बाकी जो भी आपको मेटल के CARBONATES मिलेंगे वो बच्चों कैसे करेंगे, अपनी इनसॉल्युबिलिटी को रिप्रेजेंट करते हैं because of its crystalline nature, ठीक है, because of its, आ, जिसको हम बात कर सकते हैं बेटा यहाँ पे आपकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है उसको लेके भी वहाँ पे आपके डिस्कशन किए जाते हैं। तो पहला पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है। सेकेंड देखो, जब हम बात करते हैं BICARBONATES के बारे में, तो BICARBONATES को मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। BICARBONATES बच्चों सॉल्युबल होते हैं, ठीक है, वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ, ठीक है। लेकिन इसमें भी आपको मैं बताता हूँ, तो जो BICARBONATES आपके एल्कली मेटल्स के हैं, किसके बच्चों, BICARBONATES आपके जो एल्कली मेटल्स के हैं, ठीक है, BICARBONATES आपके एल्कली मेटल्स के होंगे, वो बच्चों आपको मिलते हैं सॉलिड क्रिस्टल के अंदर, ठीक है, सॉलिड क्रिस्टल्स के अंदर मिलेंगे। और बाकी के आपके जो एल्कलाइन अर्थ मेटल्स की बात कर लो, अगर आप एल्कलाइन अर्थ मेटल्स की बात कर लो जो सेकेंडरी की हम बात करते हैं, तो वो बच्चों आपको मिलते हैं किसमें, आपको सॉल्यूशन फेज में, ठीक है। सॉल्यूशन फेज मतलब आपको लिक्विड फेज में देखने को वो जनरली आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और एल्कली मेटल्स के बच्चों कैसे मिलते हैं, सॉलिड फेज के अंदर मिल जाते हैं। समझ में आ रहा है ये पॉइंट पूरा, आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद बच्चों हम लोग यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं कि अगर मैं BICARBONATES को हीट करता हूँ तो क्या फॉर्म होता है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट, अ, जो आपके प्रोसेस हैं, जो रिएक्शंस हैं प्रीवियस ईयर के अंदर डिस्कस किए हैं किसी न किसी एग्जाम के अंदर, चाहे NEET का हो, चाहे जेईई मेंस हो, एडवांस हो, तो कहीं ना कहीं जो चीज़ें आपको डिस्कस की गई हैं, है ना, वो मैं आपको यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। तो चलते हैं कुछ अदर रिएक्शंस की तरफ। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम लोग मूव कर रहे हैं। हीट के बारे में हम लोग स्टडी कर रहे थे, एक्शन ऑफ हीट, ठीक है। चलो एक्शन ऑफ हीट के बारे में बात करते हैं। तो जितने बच्चे आपके BICARBONATES होते हैं, अगर मैं उनको डिकम्पोज कराऊंगा, हीट में अगर सप्लाई करूंगा, तो डेफिनेटली बच्चों वहाँ से आपका कार्बन डाइऑक्साइड गैस आपकी रिलीज होगी, ठीक है, ये तो आपको पता है। लेकिन यहाँ पे ये भी आपको ध्यान है कि जो एल्कली मेटल्स के CARBONATES होते हैं, ठीक है, एल्कली मेटल्स से कार्बोनेट क्या फर्दर आपके डिकम्पोज हो जाते हैं अगर फॉर्म हो जाएगा। अगर मैं आपको बात करूं BICARBONATES के बारे में, तो देखो बच्चों, जैसे अगर आपको मैं लिखूं यहाँ पे C A H C O three twice, ये कैल्शियम का BICARBONATES है। अगर हम इसको हीट कर रहे हैं तो यहाँ से क्या मिलेगा आपको, सी ए सी ओ थ्री। आपको पता है कि यहाँ से बेटा वाटर मॉलिक्यूल्स पहले बाहर जाएगा, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बच्चों ये भी आपकी रिलीज होगी। भाई सबसे पहले बेटा कौन जाएगा, सी ओ टू जाएगा गैस, गैस की फेज में एंट्रोपी हाईएस्ट है। फिर बच्चों आपका वाटर मॉलिक्यूल्स लिक्विड फेज में इसकी भी एंट्रोपी आपको अच्छी मिल जाती है। अच्छा सी ए सी ओ थ्री बेटा ये आपको लास्ट में प्रोडक्ट मिल जाएगा। अब ये क्वेश्चन है क्या C A C O three further उसी हीट पे डिकम्पोज कर जाएगा क्या, बताओ बच्चों, क्या डिकम्पोज कर जाएगा? ऐसा आपका ध्यान रखना है कि एल्कली मेटल्स के जो आपके CARBONATES होंगे वो आपके फर्दर डिकम्पोज नहीं होंगे, ठीक है, फर्दर डिकम्पोज आपके वो नहीं होंगे। जिसमें एक आपको ध्यान रखना है लिथियम का कार्बोनेट, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्या है आपका L I two C O three, ये बच्चों आपका डिकम्पोज कर जाता है। बाकी अगर आप बोलोगे कि सर कैल्शियम कार्बोनेट डिकम्पोज कर जाए तो ये आपका डिकम्पोज नहीं करेगा। समझ में आ पा रहा है ये आपको पूरा कंप्लीट। अच्छा नेक्स्ट देखेंगे, जैसे बच्चों की मैं बात करूं टू मोल्स ऑफ, तो हम बैलेंस करके बात कर लेते हैं। जैसे मैंने दिया है N A S C O three, इसको अगर बच्चों मैं हीट कर रहा हूँ तो यहाँ से आपको मिल जाएगा N A two C O three plus आपका वाटर मॉलिक्यूल्स प्लस आपको सी ओ टू। अगर आप चाहोगे कि सर ये फिर से डिकम्पोज हो जाएगा तो नो, यहाँ तक एम पे जाकर रिएक्शन आपकी स्टॉप हो जाएगी। क्लियर है?
अच्छा, अब एल्कली मेटल्स में ध्यान रखना है बेटा, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, L I two C O three ये आपका क्या होगा बच्चों, डिकम्पोज कर जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये तो बात यहाँ तक हो गई। अब इसके बाद अगर बाकी किसी अगर, अगर आपके मेटल के CARBONATES मिल जाते हैं तो वो बेटा वो फर्दर डिकम्पोज करते हैं और करने के बाद बेटा उनके ऑक्साइड्स बनाते हैं, मेटल के ऑक्साइड। जैसे आपको मैं थोड़ा सा बता पाऊँ तो जैसे बच्चों जिंक कार्बोनेट, ध्यान दो, इसको अगर आपको हीट मिलती है तो बच्चों यहाँ से इसको मिलेगा जिंक ऑक्साइड प्लस आपको मिलेगा कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। जैसे सी ए सी ओ थ्री की बात कर लो, ठीक है, तो इसको आपको स्ट्रॉन्ग हीट करना पड़ेगा, तो फिर बच्चों यहाँ से मिल जाएगा सी ए ओ प्लस आपको सी ओ टू। नेक्स्ट देखेंगे बच्चों तो सी you C O three, इसको अगर मैं हीट कर रहा हूँ तो यहाँ से मिलेगा कॉपर ऑक्साइड प्लस आपको मिल जाएगी सी ओ टू। नेक्स्ट बच्चों A G two C O three, A G plus one होता है ना, कार्बोनेट माइनस टू, इसलिए आपको ए जी टू हो गया। इसको हीट करेंगे तो बच्चों यहाँ से मिलेगा आपको सिल्वर, और सिल्वर का ऑक्साइड नहीं मिलेगा टू मोल्स, और, अ, प्लस बच्चों आपको मिलेगा सी ओ टू, और आपका जो ए जी टू को पहले मिलने वाला था वो हाफ आपका मोल्स ऑप्शन आपका बाद में चला जाएगा। तो पहले तो एक्चुअली में आपको ए जी टू ही मिलेगा ना बेटा, आपको इस हीट पे फिर से डिकम्पोज कर जाएगा, इसलिए हाफ मोल्स ओ टू आपका बाहर जाएगा। तो last reaction is very very important है ना, जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उस तरीके से आपको टिक करना पड़ेगा। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे हम लोग, ध्यान देना एसिड्स के बारे में बात कर रहे हैं कि अगर BICARBONATES या CARBONATES, ठीक है, अब उसके साथ अगर मैं एसिड को यूज कर रहा हूँ तो बच्चों वहाँ से आपकी सी ओ टू गैस रिलीज होती है एफरवेसेंस के साथ, ठीक है, ठीक है, एफरवेसेंस के साथ आपकी सी ओ टू गैस रिलीज होगी। हम बात कर रहे हैं एसिड को लेके। जैसे कुछ रिएक्शन ले लो बच्चों, N, N A two C O three के साथ अगर बच्चों मैं एच सी एल लेके आ रहा हूँ, यहाँ पे इसके टू मोल्स लेने पड़ेंगे because of sodium, तो यहाँ से आपका हो जाएगा बच्चों ये एन ए सी एल का फॉर्मेशन टू मोल्स प्लस आपका वाटर मॉलिक्यूल्स प्लस आपको सी ओ टू। तो सी ओ टू गैस बच्चों यहाँ से आपके एफरवेसेंस के साथ रिलीज होगी। जैसे अगर बात करूँ बच्चा तो N A H C O three हो गया है ना, in the presence of H C L, तो यहाँ से बच्चों इसके वन मोल्स रहेगा एच सी एल एसिड का, यहाँ से मिलेगा सीधा एन ए सी एल प्लस आपका वाटर मॉलिक्यूल्स और एज वेल एज यहाँ से सी ओ टू गैस भी आपकी रिलीज हो जाएगी। समझ में आ पा रहा है? अच्छा, नेक्स्ट अगर बच्चों बताऊं मैं जिंक कार्बोनेट, ये आपकी प्रीवियस के रिएक्शन है, in the presence of H two S O four, तो बच्चों क्या आपको पता है पॉजिटिव नेगेटिव बच्चों क्लोज जाएंगे और सॉल्ट का फॉर्मेशन करेंगे, आयन एक्सचेंज कर देगा। तो जिंक जाएगा बच्चों सल्फेट के साथ, तो क्या बनाएगा, Z N S O four बना लेगा जिंक सल्फेट। और बाकी बच्चों आपको पता है कि वाटर भी रिलीज करेगा as well as C O two gas यहाँ से आपकी रिलीज हो जाएगी। क्लियर है? अब बच्चों हम लोग बात करने वाले हैं कुछ टेस्ट के बारे में, ठीक है। CARBONATES और BICARBONATES हम लोग डिफरेंस कैसे समझ सकते हैं वो उसके, उसके ऊपर, उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। इसकी टेस्ट को लेके तो मैग्नीशियम सल्फेट को लेके क्वेश्चन डिस्कस किया जाता है, ठीक है। तो मैग्नीशियम सल्फेट ये पर्टिकुलर बेटा आपका यहाँ पे एक रिएजेंट के तरीके से काम करेगा, रिएजेंट जो बच्चों डिफरेंस क्रिएट करेगा आपके CARBONATES एंड BICARBONATES के बारे में, है ना, उनके टेस्ट के बेस पे काम करेगा। जब हम बात करते हैं यहाँ पे तो जो सॉल्युबल, जो आपके सॉल्युबल CARBONATES होते हैं, ठीक है, सॉल्युबल CARBONATES, ठीक है, तो वो बच्चों फॉर्म करते हैं इनसॉल्युबल पीपीटी, ठीक है, इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट, इनसॉल्युबल पीपीटी आपके वो क्रिएट करेंगे, ठीक है। अच्छा, मतलब इनसॉल्युबल का मतलब आपका व्हाइट पीपीटी हो जाएगा, ठीक है। जब आप मैग्नीशियम सल्फेट अगर आप सोल्यूशन साथ यूज करते हो, जैसे रिएक्शन देखो समझ में आपको आ जाएगा। जैसे बच्चों लिया मैंने N A two C O three, इसके साथ अगर बच्चों मैंने मैग्नीशियम सल्फेट जो हमारा रिएजेंट है, ये बच्चों यहाँ पे आपका कोल्ड एंड डाइल्यूट, अगर आप इसको यूज करते हो तो यहाँ से बच्चों मिलेगा आपका M G C O three और प्लस बच्चों मिलेगा N A two S O four. तो M G C O three जो आपको मिल रहा है, actually this is a white precipitate, this is a white precipitate. आपको समझ में आ पा रहा है? तो यही मैं आपको बात कर रहा था, ठीक है। इसको मैं एक बार फिर से रिपीट करना चाहूँगा। M G C O three is a reagent, ठीक है, with which CARBONATES and BICARBONATES can be distinguished, ठीक है, एंड टेस्टेड। अगर आपके सॉल्युबल CARBONATES होंगे तो मैं बात करूंगा soluble CARBONATES form an insoluble white precipitate with magnesium sulphate in cold condition, ठीक है। अच्छा, अब आते हैं हम लोग BICARBONATES की तरफ, तो उसको भी ध्यान देना आप लोग। Next point is bicarbonate, bicarbonates, yes, bicarbonates के बारे में बात कर रहे हैं तो बाइकार्बोनेट्स जो होंगे बच्चों वो आपके व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म नहीं करेंगे मैग्नीशियम सल्फेट के साथ, ठीक है। तो BICARBONATES फॉर्म नहीं करते हैं बच्चों व्हाइट प्रेसिपिटेट को, ठीक है, with M G S O four in cold condition, ठीक है। ये आपके BICARBONATES फॉर्म नहीं करेंगे, समझ में आ रहा है। अच्छा, अगर इसको आप हीट कर दोगे फर्दर तो फिर आपको व्हाइट प्रेसिपिटेट आपको देखने को मिल जाएगा ऑन द हीटिंग प्रोसेस। इसे आप स्टेप देखो, जैसे बच्चों हमारे पास है N A H C O three, इसके साथ बच्चों मैं लेके आ रहा हूँ cold M G S O four magnesium sulphate. बच्चों इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, इस पर क्वेश्चन पूछ सकता है। इसके बच्चों यहाँ से एम जी प्लस टू में जाएगा ना, तो यहाँ पे टू मोल्स करने पड़ेंगे, ठीक है, BICARBONATES के लिए चार्ज को बैलेंस करना है ना अपन को, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा M G H C O three twice plus आपको मिलेगा N A two S O four. तो actually this magnesium bicarbonate is a soluble, ये आपका सॉल्युबल होगा। लेकिन जब अगर आप इसे हीट कर दोगे तो हीट करने पे फिर बच्चों प्रोड्यूस करेगा मैग्नीशियम कार्बोनेट, और magnesium carbonate is actually white precipitate. ये आपका व्हाइट प्रेसिपिटेट आपको लेकिन ऑन हीटिंग ये आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। प्लस आपका water molecules as well as आपका यहाँ से सी ओ टू गैस ये रिलीज करेगा जब हम BICARBONATES को हीट करेंगे। क्लियर है। बाकी अगर इसके बारे में अगर आपको टेस्ट को आइडेंटिफाई करना है तो फिनोप्थिलीन का भी हम लोग यूज कर लेते हैं। तो फिनोप्थिलीन के बारे में थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पे बेसिक आइडिया।
अगर क्वेश्चंस उसने बच्चों फिनोप्थिलीन के ऊपर पूछ दिया तो फिर सॉल्व कैसे करना है, ठीक है। तो जब हम फिनोप्थिलीन को लेके बात करते हैं तो जो आपके सॉल्युबल CARBONATES होते हैं वो बच्चों प्रोड्यूस करते हैं पिंक, ठीक है, पिंक कलर का सोल्यूशन प्रोड्यूस करेंगे विद फिनोप्थिलीन, ठीक है। और BICARBONATES के बाद बारे में बात करेंगे तो वो आपके बेटा ये हम बात कर रहे हैं पिंक कलर जो मिल रहा है वो CARBONATES, ठीक है। और अगर मैं BICARBONATES के बारे में बात करूं तो BICARBONATES आपके फिनोप्थिलीन के साथ पिंक कलर प्रोड्यूस नहीं करेगा, पिंक कलर आपका प्रोड्यूस नहीं करता, ध्यान रखना। तो अगर फिनोप्थिलीन पे क्वेश्चन आ गया तो आप लोग इस तरीके से पिंक कलर के बेस पर आइडेंटिफिकेशन कर सकते हो। क्लियर है बेटा? ओके, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बच्चों हम लोग मूव कर रहे हैं CARBIDES पे, ठीक है। बाकी चैप्टर्स के अंदर भी CARBIDES का यूज आपको देखने को मिलता है। ऑर्गेनिक CHEMISTRY के अंदर हम लोग, आ, आ, कार्बाइड से हम लोग, आ, जो एल्केन है, जो हाइड्रोकार्बन है, उनका फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। तो हम लोग CARBIDES पे स्टडी कर रहे हैं। तो carbide is actually a binary compounds, ठीक है। Carbides is actually a binary compound. बेटा इसमें क्या क्या आपको देखने को मिलता है? कार्बन मिलेगा, कार्बन के साथ बच्चों आपको जो एलिमेंट मिलेंगे, ठीक है, उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन के साथ जो भी आपको यहाँ पे एलिमेंट्स मिलेंगे, आप उसको समझो ध्यान से, इसी मैंने बाइनरी लिखा हुआ है, जो भी एलिमेंट्स मिलेंगे उन एलिमेंट्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से या तो बच्चों इक्वल होगी, ठीक है, या फिर कार्बन से कैसी बच्चों लेस होगी या, या हायर होगी। डेफिनेटली आपकी लेस होनी चाहिए। अगर हायर हो जाएगी ना तो फिर वहाँ पे आपका कार्बाइड का फॉर्मेशन नहीं हो सकता है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो मैं फिर से रिपीट करता हूँ, CARBIDES के बारे में अगर आपको देखना है तो वहाँ बच्चों आपको पता है कि it is a binary compounds, यहाँ पे कार्बन के साथ जो अदर एलिमेंट्स आने वाले हैं उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन के कंपैरिजन में या तो इक्वल होना चाहिए या फिर आपकी लोअर वैल्यू होनी चाहिए, तो ही आपके कार्बाइड का फॉर्मेशन होगा। समझ में आ पा रहा है? ठीक है, ये तो बात समझ में आ गई। सर CARBIDES को हम लोग क्लासीफाइड करते हैं बेसिकली थ्री कैटेगरी के अंदर। वैसे अगर आप और स्टैंडर्ड बुक को उठा के देखोगे, किसी अच्छी बुक अगर आप रीड करोगे तो वहाँ पे और भी डिफरेंट कैटेगरी मिलेगी, बट हमारा जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे चीज़ों को कंटिन्यू कर रहे हैं। तो थ्री टाइप्स के अंदर बच्चों जो हम बात कर रहे हैं ये actually on the basis of bonding, ठीक है, it is actually on the basis of bonding, जिसको बेटा हम लोग केमिकल बॉन्डिंग में भी स्टडी करते हैं इस चीज़ को, तो वहाँ भी मैं डिस्कस करता हूँ CARBIDES के बारे में। तो ये आपकी बॉन्डिंग के बेसिस बच्चों आपके थ्री कैटेगरी कौन कौन सी है। फर्स्ट बच्चों आपको मिलती है सॉल्ट लाइक CARBIDES, ध्यान देना, और सेकंड कैटेगरी आपको मिलेगी कोवैलेंट CARBIDES, And third category is interstitials, या फिर आप अगर आप इसको ऐसे बोल सकते हो और करके एलॉयज, एलॉयज भी इसको आप बोल सकते हो, इंटरस्टिशियल्स और एलॉयज CARBIDES, ठीक है। ये तीनों कैटेगरी आपको यहाँ पे मैंने आपको समझाते हैं। अच्छा, इसके बाद अगर मैं CARBIDES को हीट करता हूँ, जैसे अगर आपके हमारे सामने ये CARBIDES दे रखे हैं, अगर इनको अगर आप हीट कर रहे हो तो हीट करने पे बच्चों क्या प्रोड्यूस करेगा, ये बेटा प्रोड्यूस करता है उस पर्टिकुलर एलिमेंट के ऑक्साइड्स। मैं जनरल केस, जनरल केस की बात कर रहा हूँ, तो बच्चों क्या प्रोड्यूस करेंगे, आपके ऑक्साइड प्रोड्यूस करेंगे। और उसके बाद बच्चों क्या प्रोड्यूस करेगा, आपका कार्बन, या फिर बच्चों उसका बेटा हम बोल सकते हैं हाइड्रोकार्बन्स, जिसमें एल्केन हो सकता है, एल्कीन होता है और आपका एल्काइन, ठीक है, वो भी आपके प्रोड्यूस करते हैं। और ध्यान ये रखना है कि जब भी आप हीटिंग करें ना कार्बाइड का, तो हाई टेम्परेचर आपका बहुत ज़रूरी है। तो हाई टेम्परेचर डिसोसिएशन होगा और फिर या तो आपको ऑक्साइड या फिर आपको डिफरेंट हाइड्रोकार्बन्स देखने को मिल जाएंगे। इसमें कुछ रिएक्शंस के बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं, ध्यान देंगे। जैसे अगर मैं जो इंपॉर्टेंट है बेरियम के साथ अगर मैं कार्बन लेके आता हूँ तो बच्चों इसके टू मोल्स मुझे लेने पड़ेंगे, तो यहाँ से बन जाता है आपका barium carbide B A C two, ठीक है। नेक्स्ट अगर बेटा लिथियम की बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट है उसी के ऊपर हम बात कर रहे हैं, reaction with two moles of carbon, तो यहाँ से बनेगा आपका L I two C two. Next calcium oxide का अगर बच्चों मैं थ्री मोल्स ऑफ कार्बन लेके आऊँगा तो क्या फॉर्म करता है, कैल्शियम कार्बाइड फॉर्म करेगा और प्लस आपका कार्बन मोनोऑक्साइड गैस रिलीज करता है। तो थर्ड रिएक्शन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है because यहाँ से आपकी सीओ गैस रिलीज हो रही है। नेक्स्ट बच्चों अगर मैं लिथियम के साथ, ये भी इंपॉर्टेंट है, लिथियम के बच्चों अगर मैं सी टू एच टू लेके आता हूँ, है ना, what is this, carbon triple bond carbon hydrogen and hydrogen, ठीक है, यस it is acetylene या फिर बेटा हम इथाइन बोल सकते हैं। तो यहाँ बच्चों इसके फोर मोल्स आपको लेने पड़ेंगे और यहाँ से आपको मिलेगा L I two C two, है ना, और प्लस आपको मिलेगा लिथियम हाइड्राइड। तो ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कार्बाइड प्लस हाइड्राइड दोनों चाहिए, तो वहाँ पे आप इस रिएक्शन को फॉलो कर सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट है लिथियम के लिए, ठीक है। तो अब हम इंडिविजुअल स्टडी करेंगे कि सॉल्ट लाइक कार्बाइड हम किसको बोलते हैं, बाकी कैटेगरीज पे, सॉल्ट लाइक CARBIDES पे, ठीक है। फर्स्ट कैटेगरी, ये CARBIDES एक्चुअली बच्चों फॉर्म कहाँ से होते हैं, बेटा सॉल्ट लिखा है, सॉल्ट का मतलब बेटा कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे मेटल्स दिखने वाला है, ठीक है। तो मेटल्स के साथ अगर बच्चों मैं बात करूँ किस ग्रुप को लेके, तो आपका first A group alkali metals हो गया and, uh, second A alkaline earth metal हो गया। इसके साथ साथ बच्चों आपका थर्ड ए ग्रुप भी रहता है जिसमें आपका एल्यूमिनियम वगैरह रहेगा, जहाँ पे बेटा बोरोन नहीं होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना, मैं लिख देता हूँ एक्सेप्ट बोरोन, ठीक है, बोरोन आपका नहीं रहेगा थर्ड ए के अंदर, ठीक है, जिसमें बेटा हम लोग क्या बोले थर्टीन ग्रुप भी इसको बोलते हैं, ठीक है, थर्टीन ग्रुप। तो first alkali metals, alkaline earth metals और आपका बेटा बोरोन फैमिली में बोरोन आपका नहीं होगा। और कौन कौन से आपको बेटा कॉइनेज, जिससे हम कॉइन बनाते हैं, ठीक है, तो आपके, आ, कॉइनेज जैसे कॉपर वगैरह हो गया, ठीक है, उसके बारे में बात कर रहे हैं, सिल्वर हो गया, कॉइनेज आपके मेटल्स हो गए, एंड जिंक हो गया आपका, एंड कैडमियम हो गया, ठीक है, और कुछ आपके इंपॉर्टेंट लेंथनॉइड्स, ठीक है, लेंथनॉइड्स भी आपके रहते हैं। तो ध्यान दो बच्चों, एल्कली मेटल्स, एक अर्थ मेटल्स, बोरोन फैमिली में except boron, coinage metals, copper zinc, है ना, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, जिंक हो गया, कैडमियम हो गया, और कुछ इंपॉर्टेंट आपके लेंथनॉइड। तो ये बच्चों फॉर्म करते हैं आपके सॉल्ट लाइक CARBIDES का फॉर्मेशन करते हैं। पहले तो आपको इतना आइडिया यहाँ पे हो गया होगा, ठीक है। अच्छा, अब जब हम लोग यहाँ पे भाई आपके यहाँ पे CARBIDES फॉर्म हो चुके हैं इन एलिमेंट से, तो फिर हम आइडेंटिफाई करने के लॉजिक और होता है ना, तो उसको हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, बॉन्डिंग के बेस पे, है ना। जो नेचर, जो नेचर होगा आपका, नेचर ऑफ हाइड्रोकार्बन्स, मतलब जब आप क्या करोगे, इन CARBIDES का बेटा हाइड्रोलिसिस कराओगे, तो हाइड्रोलिसिस कराओगे या तो वाटर प्रेजेंस में या फिर आपके एसिड के डाइल्यूट एचसीएल की प्रेजेंस में। इन CARBIDES का जब आप हाइड्रोलिसिस करा रहे हो in the presence of water molecules या फिर आपका डाइल्यूट एचसीएल की प्रेजेंस में, तो फिर बच्चों वहाँ से आपको क्या मिलने वाला, हाइड्रोकार्बन्स मिलने वाले हैं। तो हाइड्रोकार्बन्स का जो बॉन्डिंग का जो नेचर होगा उसके बेस पे हम डिसाइड करते हैं, ठीक है। तो इसके बेटा आपकी अगर मैं इसके नेचर की बात करूं तो यहाँ पे आपको डेफिनेटली बेटा सॉल्ट के बारे में बात कर रहे हैं तो आयोनिक ही आपको मिलने वाला है, कोवेलेंट तो मिलने वाला है नहीं। तो फिर जो आयोनिक कार्बाइड आपके फॉर्म होते हैं वो आयोनिक कार्बाइड, कार्बाइड को हम लोग कुछ और भी कैटेगरी में, आ, क्लासीफाइड करते हैं। तो वो आयोनिक CARBIDES अगर बच्चों बताऊं तो पहली आपकी कैटेगरी यहाँ पे आ जाती है, आ, एसिटिलाइड्स, ध्यान देना एसिटिलाइड्स। सेकेंड कैटेगरी में बच्चों बात करें तो ये आता है आपका मेथनाइड्स, ठीक है, yes, first second category. Third category की अगर बच्चों में बात करूं तो यहाँ पे आपके आते हैं एलाइड्स, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फोर्थ कैटेगरी बच्चों आपको मिलेगी, this is the mixed carbide, mixed CARBIDES. तो ये फोर कैटेगरी बच्चों आपकी जो आयोनिक आपको जो प्रॉपर्टी CARBIDES मिले, तो आयोनिक आप ऐसे बोल सकते हो डेफिनेटली कि ionic CARBIDES are classified into further four category, first, second, third और आपकी फोर्थ। अब इंडिविजुअल हम लोग स्टडी करेंगे तो जो एसिटिलाइड्स हैं उसके बारे में बात करेंगे तो बेटा पहले तो आपको पता सर ये आपके आयोनिक CARBIDES होंगे। जब इसको हाइड्रोलिसिस प्रोसेस कराएँगे तो ऑन the hydrolysis process बेटा यहाँ से मिलता है एसिटिलीन। क्या मिलता है, जैसे नाम है ना बच्चों एसिटिलाइड्स, तो यहाँ से बच्चों क्या मिलेगा ऑन the hydrolysis, तो यहाँ से आपको मिलेगा एसिटिलीन, ठीक है, ऑन the hydrolysis. ये आपका हाइड्रोकार्बन कौन से बच्चों मिलेगा, एसिटिलीन यहाँ से आपको मिल जाएगा। अच्छा, अब जब इसमें हम बात करते हैं कि कुछ जैसे एल्कली मेटल्स हो गए जिसमें हम बात करते हैं कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, है ना, उनको हम ले लेते हैं यहाँ पे, जैसे आपके, अ, एल्कली मेटल्स हो गए एंड, अ, आप ले सकते हो यहाँ पे कॉपर ले सकते हो, सिल्वर ले सकते हो, एज वेल एज आप गोल्ड ले सकते हो, ये कॉइनाइज मेटल्स, ठीक है। कॉपर सिल्वर गोल्ड बच्चों बताया कॉइनाइज मेटल्स। तो एल्कली मेटल्स के साथ कॉपर सिल्वर गोल्ड अगर आप ये मेटल्स लेते हो तो फिर यहाँ पे आपको जो कार्बाइड मिलता है बेटा वो मिलता है M two C two type. कैसे मिलेगा? M two C two type आपको कार्बाइड देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे आपको मिलते हैं एल्कलाइन अर्थ मेटल्स मिलते हैं, अगर एल्कलाइन अर्थ मेटल्स मिलेंगे आ, या फिर आपको जिंक मिल सकता है या फिर कैडमियम मिलेगा, तो फिर आपको जो टाइप मिलता है इसकी वो मिलता है आपको M C two type carbide. कैसे मिलेगा? एम सी टू टाइप आपको कार्बाइड यहाँ पे देखने को मिलेगा। और जब हम कार्बाइड्स के बारे में देखते हैं तो बच्चों कहीं ना कहीं आपका जो चार्ज होगा वो कितना होगा, माइनस टू चार्ज होगा। अगर एल्कली मेटल्स की बात करेंगे तो आपका वहाँ पे दो एल्कली मेटल्स लाने पड़ेंगे, और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे एक अर्थ मेटल्स में तो आपका प्लस टू, तो उस पर माइनस टू चार्ज होगा। तो ये बेटा आपको अगर मैं इसके आयोनिक फॉर्म की बात करूँ इस एसिटिलाइट के, तो ये बच्चों आपको जाता है like carbon triple bond carbon and holding the minus two charge. इसके सामने बच्चों कौन होगा आपका एल्कली मेटल्स होगा, तो आपके दो हो जाएंगे, एम टू लिखा है मैंने। अगर अर्थ मेटल होगा तो एक एक होगा, क्यों बेटा उस पर प्लस वन चार्ज होता है एल्कली मेटल्स, उससे प्लस टू होता है। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये ग्रुप आपका अटैच रहेगा बच्चों एल्कली मेटल्स के साथ, अर्थ मेटल्स के साथ। बाकी जो एलिमेंट लिखे हैं कॉपर सिल्वर और गोल्ड, और नीचे आपका जिंक एंड कैडमियम। समझ में आ गया? अच्छा, इसके बाद बेटा यहाँ पे मैं अगर स्टडी कराऊँ तो आपको जैसे अगर मैं बात करता हूँ तो CARBIDES is actually a salt, जैसे NaCl आपको पता है, यस, तो NaCl में से आप Cl minus को रिप्लेस करो तो Cl minus को जो रिप्लेस करो इस कार्बाइड के साथ, मतलब आपको अगर मैं ऐसे करूँ carbon triple bond carbon minus two, अगर इसको आप ऐसे टोटल करके लिखो, इसका कंडेंस फॉर्म लिखो तो आपका हो जाएगा ये सी टू माइनस टू, है ना। इससे आप Cl minus को रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा सोडियम का कार्बाइड। और एक्चुअली मैं समझाना चाह रहा हूँ यहाँ से आपको क्या मिलता है, टेट्रागोनल, ठीक है। जो आप यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इसके शेप को लेके थोड़ा सा हम बात लेके जा रहे हैं, तो ये बेटा आपको यहाँ पे मिलता है टेट्रागोनल, ठीक है, टेट्रागोनल आपको देखने को मिल जाएगा। Now comes मेथनाइट्स के बारे में बात करेंगे, तो मेथनाइट पे स्टडी कर लेते हैं। तो मैं जैसे बच्चों यहाँ पे नाम है आपका मेथनाइट्स, इसका बेस बेटा बेस आपका मॉलिक्यूल्स कौन सा होगा, मीथेन। नाम से आपको दिख रहा होगा कि जब हम ऐसे आयोनिक CARBIDES लाइक मेथनाइट्स का जब हम हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो हाइड्रोलिसिस कराने बच्चों क्या मिलेगा आपको, मीथेन गैस आपको वहां से जाते हुए दिखेगी। क्लियर है? अच्छा, इसलिए इसका नाम पड़ा पड़ा मेथनाइट्स। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट आपके एलिमेंट्स हैं, जैसे बच्चों एल्यूमिनियम का A L four C three, ये आपकी मीथेन गैस बेटा रिलीज करता हूँ हाइड्रोलिसिस। जैसे आपका beryllium carbide B two C हो गया, इंपॉर्टेंट है। यहाँ से बेटा डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, एम एन थ्री सी हो गया, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है, अगर इनका आप हाइड्रोलिसिस कराओगे तो यहाँ से आपको मिलेगा मीथेन। और इसके अगर जनरल फॉर्म को मैं रिप्रेजेंट करूँ तो बेटा एल्यूमिनियम पे प्लस फोर चार्ज आ रहा है, तो बेटा ये जाएगा आपका कार्बन पे माइनस फोर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हम बात करते हैं एलाइड्स पे, तो जैसा नाम है बेटा, तो वहाँ का मतलब जब बेटा इन हम पर्टिकुलर CARBIDES का हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो यहाँ से आपको जो मिलेगा वो मिलेगा आपको allyne, A double L Y L E N A, ये आपको वहाँ से मिलेगा। What is this, this is actually the methyl acetylene, this is actually the methyl acetylene, ठीक है। मिथाइल एसिटिलीन को बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, एलिन करके बोलते हैं, ठीक है। आ, इसमें कुछ एग्जांपल्स अगर आप बता, मैं बता पाऊँ तो मैग्नीशियम का इंपॉर्टेंट है, तो M G two C three, ठीक है। अगर आप इसका हाइड्रोलिसिस कराते हो तो अगर मैं हाइड्रोलिसिस कराता हूँ बच्चों, फोर वाटर मॉलिक्यूल्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी और यहाँ से आपको मिलेगा, हम्म, एक तो आपको मैग्नीशियम का हाइड्रोक्साइड मिल जाएगा, बेस मिलेगा, ठीक है। बाकी आपको मिलेगा मिथाइल एसिटाइल में, तो यहाँ पे बेटा कितना कार्बन है, तीन कार्बन है, तो तीन का मतलब आपको मिथाइल वाला पार्ट ये हो गया और बाकी आपका एक कार्बन यहाँ पे, ये बीच में आपका ट्रिपल बॉन्ड जुड़ जाएगा और यहाँ पे सी एच, तो एक्चुअली आपको प्रोपाइन मिलेगा। तो प्रोपाइन बच्चों क्या है, उसी को हम लोग बोलते हैं एलाइन या फिर मिथाइल एसिटिलाइन। समझ में आ पा रहा है, क्लियर है ये? अच्छा, तो ये बहुत सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस आते हैं, आप लोग ट्राई कर सकते हो और बिल्कुल आपको समझ में आ जाएंगे। नेक्स्ट बच्चों हम बात करें मिक्स्ड कार्बाइड के बारे में। तो मिक्स्ड कार्बाइड के अंदर आपको एक्चुअली में क्या मिलता है, जिसमें कुछ स्पेसिफाइड है बच्चों, आयरन हो गया, ठीक है, आयरन हो गया आपका, या फिर आपका यूरेनियम का कार्बाइड हो गया ना, या फिर आपका थोरियम का कार्बाइड हो गया, ठीक है। तो ये आपके बेसिकली मिक्स्ड कार्बाइड से बिलोंग करते हैं। हालांकि ये क्वेश्चंस बनते नहीं हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है, कभी पूछ दिया सिंपल से कि मिक्स्ड कार्बाइड का एग्जांपल कौन सा है गिवन ऑप्शंस में से, तो आपको टिक करना है, ठीक है। बाकी अगर आ, और कैटेगराइज करेगा तो मैथनाइट्स के बारे में पूछ सकता है, एलाइट्स के बारे में बहुत बार बच्चों कंफ्यूजन होता है, कहीं वो क्या करते हैं, हर, हमेशा कहीं मीथेन निकालते हैं, कहीं एल्काइन निकालते हैं, कहीं एल्कीन निकालते हैं, इस तरीके से वो गलत गलती कर देते हैं, ठीक है। तो वो गलती नहीं होनी चाहिए। तो टोटल बच्चों शॉर्ट लाइक कार्बाइड या आयनिक कार्बाइड्स आपके यहाँ पे फिनिश हो चुके हैं। अब हम चलते हैं कोवलेंट कार्बाइड्स की तरफ, बात करेंगे कोवलेंट कार्बाइड्स के बारे में। तो कोवलेंट कार्बाइड के अकॉर्डिंग हमारे सिलेबस में दो आपके एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक तो बच्चों आपका आता है यहाँ पे सिलिकॉन, ठीक है, और एक आता है बच्चों आपका बोरॉन, ठीक है। इन दोनों के जो कार्बाइड्स होते हैं बच्चों वो हम बोल सकते हैं प्योर, ठीक है, pure covalent carbide, pure covalent carbide silicon and borons के, ठीक है। It is actually true covalent carbides. और अगर मैं सिलिकॉन की कार्बाइड्स की बात करूं तो आपको मिलता है S I C silicon carbide, जिसका बेटा कॉमन नेम बहुत पॉपुलर है, this is called carborundum, मैंने आपको डिस्कस पहले भी किया था, ठीक है। और बोरॉन के कार्बाइड बच्चों आपके देखो आपको जनरली दो फॉर्म मिलते हैं, बी फोर सी, एक तो ये मिल सकता है या फिर आपको मिलेगा बी थर्टीन सी टू। इसमें से ये फर्स्ट वाला आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। और कोवलेंट कार्बाइड्स में आपके जब हम, आ, बॉन्ड के बारे में स्टडी करते हैं तो बच्चों it is a chemically inert, ठीक है, ये आपके केमिकली इनर्ट रहते हैं, मतलब यहाँ पे जो बॉन्डिंग बेटा काफ़ी प्रॉपर रहेगी और आपका इसलिए बच्चों ये मिलते हैं हार्ड क्रिस्टलाइन मेटल मेटल्स की फॉर्म में आपको देखने को मिलेगी। इसकी हार्डनेस बहुत ज़बरदस्त होती है, ठीक है। बाकी अगर आप सिलिकॉन कार्बाइड को बनाते हो तो ये हमारा एनसीईआरटी बोलते हैं कि आप सिलिका लेके आ जाओ और सिलिका को बच्चों क्या करो आप in the presence of carbon, है ना, जिसको हम लोग कोक बोलते हैं, ठीक है। तो कोक के साथ आप सिलिका को यूज कर दो और टेम्परेचर थोड़ा सा आपको हाई करना पड़ेगा, that is around two thousand, मैंने बताया बेटा आपको हाइट टू थाउजेंड डिग्री सेल्सियस पे हीट कर दो इसे, तो आपको यहाँ से इसके थ्री मोल्स लेने पड़ेंगे कोक के, तो यहाँ से आपको मिलेगा एस आई सी और बाकी मिल जाएगा आपका सी ओ। याद करो बच्चों, जब मैं इसके पहले का जो लेक्चर वहाँ पे सी ओ को मैं रिलीज कर रहा था, तो इसलिए बेटा ये रिएक्शन अपने आप में इंपॉर्टेंस इसका हो जाता है, इसलिए आपको इसको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आपको क्लियर बेटा, कोवेलेंट कार्बाइड के बारे में कभी क्वेश्चन बनता है तो आप डेफिनेटली कर पाओगे। तो बोरॉन सिलिकॉन को ध्यान रखना है। नाउ कम्स नेक्स्ट कार्बाइड बच्चों, category metallic and interstitials carbides, ठीक है। मेटल एंड, जैसे नाम है बच्चों मेटल्स, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बच्चों आपके डी ब्लॉक के एलिमेंट आपके आने वाले हैं। अगर मैं आयोनिक की बात करता हूँ तो आपके एस ब्लॉक के जनरली ज़्यादा जाते हैं, जिनकी जिनकी जिनके पास बेटा हाईएस्ट पॉजिटिव चार्ज रहता है, इलेक्ट्रो पॉजिटिविटी आपकी काफ़ी बेटर रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसा नाम है आपका मेटल और इंटरस्टिशियल्स, बेटा आपका जो वर्ड है मतलब वॉइड, कहीं ऐसे आपका अरेंजमेंट है जहाँ पे वॉइड है, वेकेंट स्पेस प्रेजेंट है, तो उसी वेकेंट स्पेस में जो कार्बन आपका छोटा साइज का है, स्मॉल साइज का है, ठीक है, कार्बन क्या साइज, स्मॉल साइज का आपका एलिमेंट है, तो स्मॉल साइज का एलिमेंट क्या होगा, वो जो क्रिस्टल के लैटिस होंगे, वो जो पर्टिकुलर मेटल्स के बारे में बता पाऊँ आपको, तो ध्यान रखना कि बेटा पहली इसमें कैटेगरी बनती है आपकी M C type carbide, second आपका बनता है M two C type carbide. M C type carbide में बेटा कौन कौन से एलिमेंट आपके मेटल आते हैं, आपका टाइटेनियम हो गया, जिरकोनियम हो गया, हॉपमियम हो गया, वेनेडियम हो गया, निवोमियम हो गया, ठीक है, मॉलिब्डेनम हो गया, आपका टंगस्टन हो गया। तो ये कुछ आपके ऐसे मेटल्स हैं जो बच्चों एम सी टाइप कार्बाइड बनाते हैं। और इसके बाद अगर मैं एम टू सी टाइप पे जाऊँ तो आपका वेनेडियम हो गया, ये भी फॉर्म कर लेता है, मॉलिब्डेनम भी फॉर्म कर लेता है और टंगस्टन भी फॉर्म कर लेता है, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना है, ये कॉमन है दोनों के अंदर। तो ये जो आपके एलिमेंट्स हैं दो टाइप के कार्बाइड्स का। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि ये जो आपके मेटल्स हैं इनका बच्चों लैटिस मिलता है, तो उस पर्टिकुलर क्रिस्टलाइन, उस क्रिस्टलाइन लैटिस के अंदर आपको एटम्स का जब अरेंजमेंट होगा तो उसमें बच्चों बीच में स्पेस कैसे, जैसे देखो आपका ये रहा, ये जिरकोनियम का बेटा इस तरीके से आपका ये मैंने बना रहा हूँ एटम्स का अरेंजमेंट, तो इसके बीच में अगर आपको मैं डिफरेंट कलर से बता पाऊँ तो बीच में आपका वॉइड रहेगा, यहाँ पे आपके बीच में क्या रहेगा, आपका वॉइड रहेगा।
तो उस वॉइड में ये जो कार्बन आपका स्मॉल साइज का है, यहाँ पे देखो स्पेस दिख रहा है आपको, तो इन पर्टिकुलर वेकेंट स्पेस को हम लोग वॉइड बोलते हैं। यहाँ पे जाके आपको जो कार्बन स्मॉल साइज का है वो जाके आपका यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आपको प्रॉपर शिफ्ट हो जाएगा। तो इसलिए बेटा हम लोग इसको जनरली क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल कार्बाइड बोलते हैं, जहाँ पे आपको डी ब्लॉक के एलिमेंट इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। अच्छा, अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं बच्चों, ध्यान रखना। एक तो बच्चों ये जो आपके मेटलिक और इंटरस्टिशियल CARBIDES हैं, ये बच्चों आपके metallic lustre, L U S T U R, ठीक है, मेटलिक लस्चर को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। सेकंड बच्चों इनकी जो इलेक्ट्रिकल जो कंडक्टिविटी होती है वो बहुत हाई होती है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी इनकी हाई रहती है। एंड नेक्स्ट बच्चों अगर मैं बात करूं तो केमिकली ये इनर्टनेस शो करते हैं, केमिकली इनर्टनेस, केमिकली बिहेवियर इसका काफ़ी लेस रहता है। और इनकी जो आपकी जो, जो क्रिस्टलाइन जो पैकिंग रहती है वो लगभग बेटा डायमंड की तरीके से होती है, ठीक है, डायमंड की तरीके से होगी। तो that's why इनका जो आपका मेल्टिंग पॉइंट होगा तो कॉमन सी बात है वो कैसा हो जाएगा आपका, हाई रहेगा, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे आपके ये CARBIDES फिनिश होते हैं। नेक्स्ट बच्चों हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में सिलिकॉन्स के बारे में। सिलिकॉन्स हो गया, सिलिकॉन के कुछ इंपॉर्टेंट आपके स्ट्रक्चर्स हैं, सिलिकेट्स एंड सिलिकॉन्स, उस पर हम लोग लास्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो I hope आपका जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम लोग ये चैप्टर को फिनिश करेंगे, ठीक है। तो आज इतने रखते हैं। Thank you, thanks for watching.